Goa Bar मामले का विवाद खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। इस मामले में विपक्षी पार्टी लगातार केंद्रीय मंत्री Smriti Irani को घेर रही है। बावजूद इसके कार्रवाई का आदेश नहीं दिया गया है। वहीं इस विवाद के बीच सामाजिक कार्यकर्ता आयर्स रॉड्रिक्स ने बड़ा दावा किया है, जिससे Smriti Irani घिरती दिख रही हैं, जबकि कांग्रेस हमलावर है।
नेशनल हेराल्ड का मामला हो या फिर दूसरे विवाद का, बीजेपी अक्सर कांग्रेस पर आरोप लगाकर उसके खिलाफ हल्ला बोल करती है। लेकिन जब आरोपों के घेरे में खुद के मंत्री होते हैं तो सब मौन हो जाते हैं। Goa Bar के मामले में घिरी Smriti Irani को लेकर भी पार्टी ने चुप्पी साध रखी है। लेकिन सामाजिक कार्यकर्ता आयरस रोड्रिक्स ने बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा कि बार के मालिक और Smriti Irani के परिवार से जुड़ी कंपनी के बीच Lease एग्रीमेंट हुआ था। आयरस रोड्रिक्स ने आबकारी आयुक्त के सामने दोनों पक्षों के जरिए किए गए हस्ताक्षर वाले Lease एग्रीमेंट को पेश किया। दरअसल आज इस मामले को लेकर आबकारी आयुक्त नारायण गाट के सामने सुनवाई हुई। इस दौरान रोड्रिक्स ने दावा किया कि Silly Souls and Bar Cafe की संपत्ति को डिगामा ने Atoll food and beverages LLP को पचास हजार रुपए के मासिक किराए पर 10 साल की अवधि के लिए पट्टे पर दिया था। Atoll food and beverages LLP कथित तौर पर ईरानी के परिवार से जुड़ी हुई है। रोड्रिक्स ने एक हलफनामे के जरिए जांच अधिकारी के सामने ये पट्टा समझौता पेश किया। हालांकि बार के दिवंगत मालिक के वकील की तरफ से कहा गया कि पट्टे के लिए समझौता कभी भी लीज डीड में समाप्त नहीं हुआ, इसलिए पार्टियों के लिए कोई अधिकार नहीं बनाया गया था। अब भले ही बार मालिक के वकील सामाजिक कार्यकर्ता के आरोपों से पल्ला झाड़ रहे हों, लेकिन मामले में हो रहे नए-नए दावे केंद्रीय मंत्री को कटघरे में खड़ा कर रहे हैं। अब देखना होगा कि जांच में क्या निकलकर सामने आता है। dblive ki report.